Dear students, welcome to the lecture on transgenic plant. Transgenic plant या इसी में हम लोग आगे देखेंगे एक टॉपिक जिसको हम लोग बोलते हैं genetically modified crop, GM crops. तो हम लोग इस लेक्चर में दोनों चीज़ें पढ़ेंगे, transgenic plants and GM crops. इस पे जाने से पहले एक चीज़ है जो मैं सबको आ, पहले जो है वो क्लियर करना चाहूँगा कि what is transgenic. जब हम लोग दो शब्द बोल रहे हैं, एक बोल रहे हैं ट्रांसजेनिक और दूसरा वर्ड हो रहा है जीएम, यानी कभी-कभी जो है वो ट्रांसजेनिक शब्द जो है वो प्रयोग में होता है और कभी-कभी जीएम शब्द प्रयोग में होता है। जब हम लोग कहते हैं ट्रांसजेनिक, ट्रांसजेनिक तो समझिए कि कोई एक ऑर्गेनिज्म है, चाहे वो प्लांट हो या फिर वो एनिमल हो या फिर बैक्टीरिया हो, ऐसा कोई भी जो है वो ऑर्गेनिज्म है, ठीक है। तो जब हम लोग ट्रांस कहते हैं तो ट्रांस मतलब प्लांट का डीएनए, अपना खुद का डीएनए नहीं, मतलब उस पर्टिकुलर प्लांट स्पीसीज का डीएनए नहीं, बल्कि कहीं और से आया हुआ डीएनए उसमें जाना चाहिए, मतलब किसी दूसरे ऑर्गेनिज्म से या फिर जो है वो किसी दूसरे प्लांट से या किसी दूसरे एनिमल से, ठीक है। तो मतलब अपना खुद का नहीं, मतलब अपना खुद का ही डीएनए नहीं, तो this will be called transgenic animal. जब हम लोग कहते हैं जीएम, तो जीएम का मतलब कुछ भी हो सकता है, अ, मतलब ऐसा हो सकता है डीएनए में किसी भी प्रकार से, मतलब कोई एक प्लांट है सपोज, और उस प्लांट में, मतलब ये एक प्लांट है, ठीक है, ये एक प्लांट है, इस प्लांट का अपना खुद का कोई डीएनए होगा, इस डीएनए को या तो एक्सप्रेशन को हम लोग क्या कर दें, बढ़ा दें, या फिर किसी जीन के एक्सप्रेशन को इसमें घटा दें, या जो है वो कोई म्यूटेशन करके या, या फिर म्यूटेशन करके या किसी भी प्रकार से इस सीक्वेंस में कुछ बदलाव करें जिससे कि ओरिजिनल जो प्रोडक्ट बनता था उसकी क्वांटिटी में कोई असर पड़ जाए, या जो होता है वो उसका जो <clears throat> actual जो एक्टिविटी होती थी उस एक्टिविटी में कुछ असर पड़ जाए, तो इसको हम लोग बोलते हैं ट्रांसजेनिक, इसको बोलते हैं जीनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप। तो ऑल जीएम जो होता है, जितने भी जीएम आपको पता है, जितने भी जीएम आपको पता है, they are all जो होता है <clears throat> GM वो इस तरीके से बनाए होंगे मॉडिफाई करके। इवन ये जो ट्रांसजेनिक है ये भी जो है वह जीएम के अंतर्गत ही आते हैं, लेकिन जी सारे के सारे जीएम ट्रांसजेनिक होंगे ये ज़रूरी नहीं है। कुछ जीएम उनके अपने डीएनए को ही मॉडिफाई करके बनाया गया होगा, जैसे किसी पौधे उसके डीएनए को किसी तरीके से हम लोगों ने मॉडिफाई कर दिया तो उससे बन गया कोई जीएम क्रॉप। अब देखिए इन जो जीएम या ट्रांसजेनिक पौधों की ज़रूरत हम लोगों को क्यों पड़ रही है। मोस्टली जो क्रॉप्स हैं, हम लोगों को पता है क्रॉप्स, चाहे वो राइस हो वीट हो या इसी प्रकार के कोई दूसरी क्रॉप्स जो कि हमारे किसान आमतौर पे उपयोग में लाते हैं। देखिए, विश्व की जो जनसंख्या है, पॉपुलेशन है, वो दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। लगभग लगभग हम लोग सेवन बिलियन के आसपास होने वाले हैं और इस सेवन बिलियन के लिए जो है वो हम लोगों को फूड बनाने की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है, फूड की ज़रूरत पड़ेगी। लेकिन हमारा तो लैंड का जो स्पेस है that is constant, land जो है वो उतना ही है जितना कि पहले मौजूद था। तो जैसे जैसे पॉपुलेशन बढ़ती जाएगी, लोगों के लिए जो होता है वो हम लोग की फूड की आवश्यकता बढ़ती जाएगी, लेकिन लैंड जो है वो लिमिटेड है। तो हम लोगों को कुछ ऐसी वेराइटीज़ की ज़रूरत पड़ेगी, ऐसे क्रॉप वेराइटीज़ की जो उतनी ही सम, मतलब एक हेक्टेयर में पहले जितनी पैदावार देते थे उतनी पैदावार वो अभी भी <clears throat> उस या उससे बहुत ज़्यादा दें, ताकि हम लोग इस पॉपुलेशन को के लिए जो होता है फूड बना सकें या फूड सिक्योरिटी अचीव कर सकें। दूसरा, एक तो हम लोग क्या करें, यील्ड या जिसको मैं कह रहा हूँ पैदावार, यील्ड को जो है वो बढ़ा लें या पैदावार को बढ़ा लें कि एक हेक्टेयर में मान लो कि पहले जो है वो 100 किलो हम लोगों को राइस मिलता था, तो अब हम लोग को कर लें कि 500 किलो या 200-300 किलो कुछ जो है वो राइस मिलने लगे, या इस तरीके की कोई चीज़ कर लें। या न सिर्फ यील्ड बल्कि जैसे इसके यील्ड में बहुत सी चीज़ों को, जैसे कोई जो होता है वह कीड़ा आके जो होता है वो खा जाता होगा, इंसेक्ट, या फिर कोई दूसरा पौधा जो है जिसे कंपटीशन कर जाता होगा, हर्बिसाइड या वीड। तो इस तरीके के जो वीड से भी लड़ने की क्षमता रखे, हर्बिसाइड से लड़ने की क्षमता रखे, इंसेक्ट से लड़ने की क्षमता रखे, कोई दूसरी बीमारी से लड़ने की क्षमता रखे, तो इन सारी चीज़ों को भी अगर हम लोग किसी तरीके से कम कर लें तो हम लोग पैदावार को क्या कर सकेंगे, इनडायरेक्टली बढ़ा सकेंगे। या तो सीधे-सीधे यील्ड को बढ़ाने वाला कोई जीन डाल दें या जीन में कुछ मॉडिफिकेशन कर दें, या फिर जो पैदावार को प्रभावित करते हैं जैसे कीड़े हो गए, हर्बिसाइड हो, हर्बिसाइड, वीड, वीड्स हो गए, इन सबको भी जो है वो दूर करने के या किसी बीमारी के खिलाफ लड़ने की कोई जीन डाल दें तो वो भी जो है वो कारगर होगी हम लोगों के यील्ड को कुछ हद तक बढ़ाने की, और उससे हम लोग फूड सिक्योरिटी को अचीव कर पाएंगे। इसीलिए हम लोग Transgenic Plants की ज़रूरत है या GM Crops की ज़रूरत है। आप देखिए एग्रीकल्चर की जो यील्ड है वो पहले कितनी थी, मतलब पहले कितनी, कितनी थी, ठीक है, एग्री <clears throat> ठीक है, लेकिन धीरे-धीरे चाहे डेवलपिंग वर्ल्ड हो या पूरे पूरे वर्ल्ड में या डेवलप कंट्री हो, ये धीरे-धीरे जो होता है वो कम होने लगी। तो इसी चीज़ को हम लोगों को बढ़ाने की ज़रूरत है, ठीक है। अभी तक अगर हम लोग क्या होता है उस पर तो बाद में जाएंगे, लेकिन इसमें जो है वो कुछ एनवायरनमेंट कंसर्न है, कुछ जो है वो दूसरे कारणों से लगभग सभी देशों ने इसको मान्यता नहीं दी है। अ, सबसे ज़्यादा जो है वो यूएस, कनाडा और यूएस, यूएस में सबसे ज़्यादा, ठीक है, यूएस में सबसे ज़्यादा जो होता है इसको मान्यता मिली हुई है। और या कहें कि पूरे पूरे नॉर्थ अमेरिका के जो देश हैं, कुछ हद तक दक्षिण अफ्रीका, लेकिन यूरोप देखिएगा आप, ईयू, ये जो होता है वो इसको बहुत ज़्यादा मान्यता नहीं देता। हमारा इंडिया और चाइना ने दे दिया है। इंडिया में अभी तक सिर्फ और सिर्फ एक जो है वो खेतों तक जा सकती है, जबकि हमारे जो वैज्ञानिक जो बॉडी है उन्होंने तीन फसलों के लिए जो है ये मान्यता दी है, लेकिन भारत सरकार ने अभी तक सिर्फ एक ही फसल को उगाने के लिए ऑफिशियली जो होता है मान्यता दी है। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि भारत में जीएम क्रॉप, और वो क्या है, बीटी कॉटन, ठीक है, बीटी कॉटन, सिर्फ इसी के लिए जो होता है सरकार ने अभी तक मान्यता दी हुई है। तो ये अपना ग्लोबल स्टेटस था। इसको प्रोड्यूस कैसे करते हैं, क्योंकि जो प्रोड्यू-, प्रोडक्शन या ट्रांसफॉर्मेशन की जो टेक्निक्स हैं वो अलग लेक्चर में दूसरे एक्सपर्ट लेंगे, तो इसलिए मैं उसमें नहीं जा सकता। तो, तो इसको प्रोड्यूस करने की अगर मैं टेक्निक को देखें तो सबसे पहला होता है DNA mining. What do you mean by DNA mining? DNA mining का मतलब होता है कि ऐसा सीक्वेंस पहले तो हम खोजें जिसका जो है सीधे-सीधे यील्ड से जो है वो संबंध हो, ठीक है, यील्ड से संबंध हो। किसमें यील्ड से संबंध हो? अपने प्लांट में, या जिस, जि, जिस क्रॉप की हम लोग बात कर रहे हैं, क्रॉप की हम लोग जिस क्रॉप की बात कर रहे हैं उसके यील्ड से उसका क्या होना चाहिए, संबंध होना चाहिए, ठीक है। तो क्रॉप से जब उसका संबंध होगा तो उसके यील्ड को कम या ज़्यादा करने में उसका काम तो डीएनए माइनिंग, पहले डीएनए के सीक्वेंस को पता करना है, ना सिर्फ उसी क्रॉप में बल्कि किसी दूसरे ऑर्गेनिज्म में, जैसे कि बैक्टीरिया में या फिर फंगस में या फिर किसी दूसरे और उसी तरीके के ऑर्गेनिज्म में, ताकि ऐसा डीएनए का सीक्वेंस हम लोगों को मिल सके, डीएनए सीक्वेंस हम लोगों को मिल सके जो डीएनए सीक्वेंस किसी बीमारी से, किसी इंसेक्ट के खिलाफ या किसी वीड के खिलाफ जो है वो लड़ने में क्या करे, सहायता करे। तो डीएनए सीक्वेंस को पता करना जिससे कि इनडायरेक्टली या डायरेक्टली हम लोग यील्ड को बढ़ा सके, किसी बीमारी से जो है वो उसकी सुरक्षा कर, फसलों की सुरक्षा हो सके, इस तरीके की जो डीएनए सीक्वेंस का पता करना, वही क्या हुआ, डीएनए माइनिंग। जैसे हम ज़मीन से जो है वो, उम, आ, कुछ मिनरल्स को जो है वो खोद के निकालते हैं, उसी तरीके से डीएनए, जो डीएनए का अथाह सागर है उससे हम लोगों को क्या निकालना है, डीएनए का सीक्वेंस जो कि जीएम क्रॉप बनाने के लिए हेल्पफुल हो। उसके बाद बाकी आप एक बार जब हम लोगों को डीएनए का सीक्वेंस पता लग गया तो उसके बाद आप लोग ये जीन क्लोनिंग, जीन क्लोनिंग ये चीज़ जो है वो कैसे करते हैं, डीएनए को वेक्टर में किस तरीके से क्लोन करते हैं, और उसके बाद जब वो वेक्टर में जो है वो क्लोन हो जाएगा तो उसके बाद ट्रांसफॉर्मेशन, ट्रांसफॉर्मेशन ये टेक्निक, ट्रांसफॉर्मेशन ये टेक्निक, और उसके भी जो है वो फिजिकल या और केमिकल टेक्निक, ये दो टेक्निक ज़रूर देखें आप। इसके अलावा एग्रोबैक्टीरियम, एग्रोबैक्टीरियम वाला टेक्निक, ये भी आप ये तीन चीज़ें ज़रूर देखें। और जो एक्सपर्ट पढ़ा रहे हो अगर उनके लेक्चर में ये चीज़ ना आए तो आप उनसे, अ, रिक्वेस्ट कीजिए कि ये चीज़ें भी वो आपको बताएं।
डीएनए माइनिंग में अब हम अपने आज के टॉपिक में चलते हैं। डीएनए माइनिंग में सबसे ज़्यादा अभी तक हर्बिसाइड टॉलरेंस से रिलेटेड चीज़ें जो है वो डिस्कवर की गई, ठीक है, जो टारगेटेड ट्रेड है हर्बिसाइड से जो है हम लोग उसको टॉलरेंट बनाते हैं। इंसेक्ट रेसिस्टेंट दूसरे नंबर पे है, वायरल डिसीज से सुरक्षा के लिए तीसरा, फंगल डिसीज सुरक्षा तीसरे नंबर पे है, प्रोडक्ट क्वालिटी इंप्रूवमेंट जो होता है वो है चौथे नंबर पे। और फिर उसके अलावा दूसरे तरीके के जो जो अलग-अलग प्रकार की चीज़ें होती है वो जैसे कि फाइबर बना देना या फिर ड्यूरेबिलिटी या या जो होता है वो फलों को जो है वो देर पकना जल, जल्दी ना पके उस तरीके की कुछ चेंज कर देना, ये सारी चीज़ें भी अलग-अलग ट्रेड। तो इन क्वालिटीज़ को जो है वो के लिए जो है जीएम क्रॉप सर्वाधिक बनाए जा रहे हैं। सबसे ज़्यादा जैसे मैं पहले ही बोला यूएस एंड कनाडा, ठीक है, ये चीज़ दो चीज़ ध्यान रखिएगा कि सबसे ज़्यादा किस देश ने अप्रूवल दिया है, तो यूनाइटेड स्टेट ने, कनाडा। इंडिया में अभी तक ये 2008 नहीं, इवन आज की तारीख में भी 2020 में भी जो हमारी स, अ, सबसे बड़ी एपेक्स बॉडी है जो निर्धारित करती है कि कोई फसल जो है वो फील्ड में रिलीज़ करने के लिए सेफ होगी नहीं, वो फसल, वो बॉडी होती है जी ई ए सी। इसका पूरा नाम है जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रेजल, ठीक है, अप्रेजल और कमेटी, ठीक, committee, genetic engineering appraisal committee. ये department of biotechnology government of India के अंडर में काम करता है। इन्होंने अभी तक तीन फसल या तीन क्रॉप्स को जो है वो भारत में उगाने की मान्यता दी है जी ई ए सी ने, ध्यान रखिएगा जी ई ए सी ने। वो तीन है cotton, BT cotton, BT brinjal. जब हम मस्टर्ड बोलेंगे तो आप ध्यान रखिएगा वो बीटी नहीं है, that is GM mustard, ठीक है, जीएम मस्टर्ड। तो तीन को जी ई ए सी ने मान्यता दी है, लेकिन government of India G O I ने सिर्फ अभी तक कॉटन, बीटी कॉटन को ही जो है फील्ड में ले जाने का इजाज़त दिया है। बाकी की दो फसलें इवन आफ्टर की जी ई ए सी ने अप्रूव कर दिया है कि ये सेफ़ है, तब भी जो है वो भारत सरकार ने अभी उसका अप्रूवल नहीं दिया है। तो आप ध्यान रखिएगा फील्ड में सिर्फ किसको दिया गया है, कॉटन को, जबकि उसको उतारने के लिए जी ई ए सी से जो है क्लियरेंस किसकी मिल गया है, ये तीनों को ही मिल चुका है, ठीक। सबसे ज़्यादा वैसे तो वीडीसाइड, लेकिन क्योंकि बीटी ये चीज़ हम लोग बहुत ज़्यादा सुनते हैं और बहुत ज़्यादा चर्चा में रहता है, तो इसलिए इसके ऊपर चलते हैं पहले। इंसेक्ट रेसिस्टेंट यानी आप समझिए कि सपोज़ कि ये कोई पौधा है, इसमें लीफ होते होंगे, ठीक, लीफ होते होंगे, इन लीव्स को खाने वाली जो होती है वो कुछ कीड़े होते होंगे, कुछ इंसेक्ट्स होते होंगे, ठीक, इंसेक्ट्स।
लीफ को भी खाते होंगे, तने को भी कुछ इंसेक्ट्स खाते होंगे, कुछ किसी और पार्ट को खाते होंगे, और उसकी वजह से पौधे मैच्योरिटी से पहले ही डेथ कर जाएं, ठीक है, मैच्योरिटी से पहले ही डेथ कर जाए, तो हमारी यील्ड क्या हो गई, डिक्रीज, ठीक, यील्ड क्या हो गई, डिक्रीज। तो अपने को क्या करना है, कोई ऐसा तरीका जिससे कि ये इंसेक्ट जब ये पौधे को अटैक करे तो या तो वो अटैक ही ना कर पाए, या जब अटैक करे या पत्तियों को खाए तो वो इंसेक्ट मर जाए, कि एक खाया उसके बाद दूसरे को खाने के लिए वो बचा ही नहीं। तो that strategy is applied और उससे बनाया गया इंसेक्ट रेसिस्टेंट प्लांट। जो 15% जो वर्ल्ड क्रॉप्स हैं वो किस तरीके के हैं, इंसेक्ट या इसी को हम लोग बोल देते हैं पेस्ट रेसिस्टेंट, ठीक है। जो ये जो जीन जो इसकी हम लोग बात करें डीएनए माइनिंग जो जीन लाया गया वो लाया गया इस बैक्टीरिया से, ध्यान रखिएगा इसको बैसिलस थुरिनिजीनेंसिस, ठीक है, थुरिनिजिएंसिस, बैसिलस थुरिनिजिएंसिस, इसको जो होता है वो इन्होंने डिस्कवर किया। ये एक सॉइल बैक्टीरियम है, ठीक है। इस बैक्टीरिया में एक टॉक्सिन या जो, जो बैसिलस थुरिनिजिनेंसिस है, ये इसका एक बीटी जीन होता है और बीटी जीन एक टॉक्सिन बनाता है, ठीक है, उसका एक्टिव प्रोडक्ट एक टॉक्सिन बनाता है जो इस फैमिली के इंसेक्ट्स को जो होता है वो मारता है, ठीक। इतनी चीज़ हम लोग ध्यान रखें, बीटी टॉक्सिन बनता है और लेपिडोप्टेरॉन इस फैमिली के जो इंसेक्ट्स है उसको मारने में जो होता है वो हेल्प करता है। अब इंसेक्ट्स कौन-कौन से हैं जो इस तरीके, जैसे एक है पोटैटो बीटल, ये आप देख पा रहे हैं पोटैटो बीटल जो है वो, ठीक, पोटैटो बीटल्स। उसी प्रकार से दूसरा देखें तो ये अपना corn root worm, corn root worm, ठीक है, ये कॉर्न उसके जो है जड़ों में लग गया तो सीधे सीधे जो है वो मक्के की जो खेती को जो है सीधा सीधा नुकसान पहुंचाता है। और ये जो होता है वो यूएस का जो है वो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है, ठीक है। तो कॉर्न की, क्योंकि यूएस का जो मेन, जैसे हम लोग का राइस गेहूं है, उसी तरीके से यूएस का क्या है कॉर्न, तो यूएस के लिए सबसे बड़ी समस्या यही है। तो उसके लिए एक रेसिस्टेंट वेराइटी बनाई। और ये जो नाम आप सुनेंगे, मतलब ये क्राई, तो क्राई कुछ भी नहीं है, इसके अलग-अलग वर्जन होंगे 1 2 3 4 etcetera. These are actually BT toxin का ही नाम क्या है, क्राई। बीटी टॉक्सिन जिसको हम लोग बोल रहे हैं उसका एक्चुअल नाम है क्राई, ठीक है। तो उसके लिए जो है क्राई थ्री ब्री और उसके जो है अलग अलग वेराइटी, तो इसके लिए जो है क्राई थ्री ब्री। तो इस तरीके के अभी सिर्फ और सिर्फ मैं जो है वो कुछ इंसेक्ट्स के नाम बता रहा हूँ लेपिडोप्टेरा के। लेपिडोप्टेरा के जैसे ये हम लोगों ने दो तीन चीज़ें देखी, कॉटन का बॉलवर्म भारत के लिए है ये, कॉटन का बॉलवर्म भारत के लिए, ये है वेब वॉर्म और यूरोपियन का कॉम बोरर। ये चीज़ें आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। ये है अपने लेपिडोप्टेरा के कुछ इंसेक्ट्स।
जब GM क्रॉप को आप डाल दें इंसेक्ट, तो देखिए ये उसके उसमें भी कैसे हैं, और जब इंसेक्ट ससेप्टिबल जो कि जो है रेसिस्टेंट नहीं है, देखिए पूरा सूख गया है क्योंकि उसके रस को पूरा इन कीड़ों ने चूस चूस के सुखा दिया है। <clears throat> एक्चुअल में क्या होता है, ये जो बैसिलस थुरिनजिएंसिस बैक्टीरिया है, ये जो बीटी टॉक्सिन जो बनाता है वो एक तरीके का क्रिस्टल, क्राई प्रोटीन का क्रिस्टल समझिए, वो प्रोटोटॉक्सिन के फॉर्म में रिलीज होता है, ठीक है। इसको आगे डायग्राम से जो जब जो है कीड़े की यहाँ आहार नाल में जाएगा तो उसका एक टुकड़ा, ये मान लीजिए पूरा पूरा टॉक्सिन है, इसका एक टुकड़ा कट जाएगा और this will become a active toxin, और वो फिर गट में प्रॉब्लम करता है, उसकी गट को पूरा जो है वो चीर फाड़ देता है, जिससे जो है वो उस उस पर्टिकुलर इंसेक्ट की क्या हो जाती है, डेथ, ठीक है। और हालांकि ये जो होता है बहुत स्मॉल नंबर, ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि अगर हर कीड़े को मार देगा तो जो होता है उससे इकोसिस्टम जो होता है वो इन बैलेंस हो जाएगा, तो इसीलिए ये भी एक ज़रूरी है। तो दो तरीके की जनरली स्ट्रेटजी अप्लाइड की जाती है। पहला टॉक्सिक प्रोटीन जो बैक्टीरिया ओरिजिन का हो, जो हम लोगों ने अभी देखा, या इंसेक्टिसाइडल प्रोटीन जो प्लांट का। जैसे हम लोग बीटी का कोई जीन ले लें बेसिलस थुरिनजिएंसिस का, उसी तरीके से किसी दूसरे प्लांट का भी जीन ले सकते थे जो अपने आप में टॉक्सिन बनाता है, लेकिन हम लोग का बीटी जो है सबसे ज़्यादा चर्चा में रहता है, ठीक। ये बीटी का जो होता है इंट्रोडक्शन है। जैसे gram positive bacteria soil bacteria में पाया जाता है, ये उस प्रोटीन का मॉलिकुलर मास है, क्रिस्टल बनाता है, उस क्रिस्टल की क्या क्या संरचना होती है, मतलब क्राई प्रोटीन की बेसिक संरचना। हम लोगों के लिए जो काम की चीज़ है वो है इसका मैकेनिज्म। अब किस टाइप के आ, मतलब बटरफ्लाई को मारने के लिए क्राई वन टाइप का टॉक्सिन होगा, क्राई टू टाइप का टॉक्सिन लेपिडोप्टेरा, फिर कोलियोप्टेरा के लिए होगा, फिर डिप्टेरा के लिए। तो आप लेपिडोप्टेरा नहीं बल्कि कोलियोप्टेरा और डिप्टेरा ये वाले उसके लिए भी जो होता है, अब जो होता है हम लोगों के पास क्राई इवन निमेटिसाइडल भी हम लोगों के पास है। ये उसकी संरचना है। एक्चुअल में क्या होता था कि जो एक्चुअल जो टॉक्सिन थे वो उतने कारगर नहीं थे, तो इसमें भी जो है फर्दर म्यूटेशन करके जो होता है वो एक नए तरीके का जो है क्राई बनाया गया जो कि ज़्यादा जो है वो एक्टिव है, ठीक है, क्राई प्रोटीन। इसका जो होता है वो एक्शन, एक्शन तो देखिए एपिथेलियम जो मैंने कहा कि जो टॉक्सिन होगा या प्रोटॉक्सिन होगा वो कहाँ पे जाएगा, गट पे जाएगा, ठीक है। गट में ये दो प्रकार की कोशिकाएं पाई जाती हैं। गट का पीएच कितना होता है, बारह, एसिडिक नहीं, कैसा है, बेसिक। और ये जो प्रोटीटॉक्सिन है ये इस पीएच पे क्या हो जाते हैं, सॉल्यूबलाइज हो जाते हैं, ठीक, सॉल्यूबलाइज हो जाते हैं। और सॉल्यूबलाइज होने के बाद वो टूट जाएंगे। जैसे आप देखिए यहाँ पे ये गट में आया, इसका हो गया पीएच बारह मीट गट में, और ये छोटे छोटे टुकड़ों में क्या हो गए, टूट गए। ये जो छोटे छोटे टुकड़ों में जो टूट जाते हैं तो ये जो गट का जो मेम्ब्रेन है इसकी परमिएबिलिटी को जो है वो डिफरेंट आयंस के लिए जो है बदल देते हैं, या फिर जो होता है वो पोर्स, तो आयन जो बैलेंस जो है प्रॉपर नहीं बन पाता, और क्योंकि आयन बैलेंस पूरा नहीं बन पाता इस मिड गट के जो है वो, जो है वो टूटने के कारण, तो इसलिए इस वाले पूरे इंसेक्ट की क्या हो जाएगी, डेथ। आप बस इतना ध्यान रखिए कि ये जो है वो प्रोटॉक्सिन बनता है, प्रोटॉक्सिन पी एच ट्वेल्व पे डिसॉल्व होकर जो है पूरा टॉक्सिन बना देता है, और ये टॉक्सिन फिर जो होता है वो पोर्स बना देता है, पोर्स जो के कारण आयन इम्बैलेंस हो जाता है, और उस आयन इम्बैलेंस के कारण जो होता है वो इंसेक्ट्स की क्या हो जाती है, डेथ हो जाती है। अब इसके जो होते हैं वो कुछ प्रोटॉक्सिन का साइज़ इतना, टॉक्सिन लगभग इतना इतना, ये तो उतने काम की नहीं है। अगर कोई देखना चाहे तो ये चीज़ देख ले, इसमें जो है वो एक आ, सारा का प्रोसीजर जो है वो लाइन से लिखा हुआ है, जैसे स्पेस रिसेप्टर, ये बहुत ही डिटेल है, अगर आप डिटेल में पढ़ना चाहते हैं डिटेल में, अदरवाइज मुझे नहीं लगता कि इतने डिटेल में आपको जाने की ज़रूरत है, जितना मैंने बताया उतना जो है वो काफ़ी है। ये एक और वही चीज़ है जो हमने बताया, ये शॉर्ट आप बस ध्यान रखें कि जो है वो सॉल्युबलाइजेशन प्रोटीटॉक्सिन हो जाता है और उसकी वजह से प्रोटियोलिटिक जो एन और सी टर्मिनल जो होता है उसकी एक्टिव हो जाएगा, और उसकी वजह से जो होता है वो क्या हो जाएगा, एक सेल सरफेस बाइंडिंग प्रोटीन या इस तरीके का जो एक्टिव फॉर्म ऑफ टॉक्सिन है वो जो है वो बन जाता है। और वो एक्टिव टॉक्सिन ऑफ फॉर्मिंग जो होता है, होता है वो चार पाँच जो होता है वो हेलिकल हेयरपिन या फिर इस तरीके के क्या बना देगा, पोर, ठीक है। और इसी की वजह से मेम्बर्स मेम्ब्रेन में पोर बन जाता है और आयन इम्बैलेंस, और उसके बाद में फाइनली उसकी क्या हो जाती है, मृत्यु। इसका कुछ एडवांटेज होगा, जैसे अब पहले जितना पेस्टिसाइड करना पड़ता था उतना हम कर नहीं करेंगे ही नहीं, क्योंकि अपने आप ही लीफ को खाने से इंसेक्ट मर जा रहे हैं। फार्मर की अपनी जो है वो भाई कॉस्ट है वो कम हो गई, एनवायरनमेंट फ्रेंडली है क्योंकि हम लोगों ने कोई केमिकल नहीं डाला है, किसी भी सीजन में काम कर सकता है क्योंकि जीन का तो ऐसा है नहीं कि एक सीजन में काम करेगा दूसरे में नहीं, वेदर डिपेंडेंट नहीं है, ठीक है ना, जाड़े में भी सर्दी में गर्मी में सभी में काम कर रहा है, ठीक। तो इतना चार पाँच जो है वो सफिशेंट है, बाकी जो है वो ये एनवायरनमेंट वाला भी, खासकर एनवायरनमेंट वाले आप ध्यान रखते जाएं क्योंकि आजकल एनवायरनमेंट जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, कोई भी चीज़ करते हैं तो एनवायरनमेंट की चीज़ों को हम लोग ध्यान में रखते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है हर्बिसाइड रेसिस्टेंट वेराइटी। जैसे हम लोगों ने अभी पढ़ा इंसेक्ट रेसिस्टेंट वेराइटी, उसी तरीके से एक चीज़ होती है हर्बिसाइड रेसिस्टेंट वेराइटी। हर्बिसाइड्स क्या होते हैं? हर्बिसाइड्स केमिकल्स हैं, ठीक है। हर्बिसाइड्स क्या है? केमिकल्स हैं। प्लांट्स ने मतलब हर्बिसाइड्स एक तरीके के केमिकल हैं जो किसको मारते हैं, जो अनवांटेड या यूजलेस प्लांट्स जो क्रॉप के साथ ग्रो कर जाता है, ठीक, अनवांटेड या यूजलेस प्लांट जो क्रॉप के साथ ग्रो कर जाता है तो उसको मारने के लिए हम लोग हर्बिसाइड डालते हैं, ठीक है। लेकिन अगर आप हर्बिसाइड डालेंगे तो संभावना ये है कि अनवांटेड और यूजलेस प्लांट के मरने के साथ साथ कौन सा प्लांट मर जाए, अपना फसल वाला प्लांट भी मर जाए। तो उस चीज़ से बचने के लिए, फसल वाला प्लांट उस चीज़ ना मरे, उस चीज़ से बचने के लिए हम लोग हर्बिसाइड रेसिस्टेंट वेराइटी बनाते हैं, ताकि वो उस पर्टिकुलर केमिकल से क्या हो जाए, उस पर्टिकुलर केमिकल के प्रति क्या हो जाए, रेसिस्टेंट हो जाए, ठीक है। ये एक एंजाइम अभी नेक्स्ट एक पाथवे में देखेंगे, phosphoenol pyruvate compete with glyphosate, एक तरीके का जो है वो हर्बिसाइड है जिसका हम लोग उपयोग करते हैं, इनॉल पायरुवेट सिक्किमेट थ्री फॉस्फेट। ये जब आप पाथवे देखेंगे तो ग्लाइफॉस्फेट जो है वो फॉस्फोइनॉल पायरुवेट के साथ में क्या करता है, कंपटीशन करता है, और इस एंजाइम की एक्टिविटी यानी E P S P S, इस वाले एंजाइम की एक्टिविटी जो है फॉस्फेट ट्रिप्टो को जो होता है वो क्या कर देता है, ख़त्म कर देता है, और उसी की वजह से ट्रिप्टोफेन, टायरोसिन और फिनाइल एलेनिन इस तरीके की चीज़ें जो है वो नहीं बन पाती है। अगर हम लोग इस एंजाइम की एक्टिविटी को बढ़वा दें, ठीक है, इस एंजाइम की एक्टिविटी को जो है बढ़ा दें अपने क्रॉप में, ठीक, क्रॉप में, जिससे कि ट्रिप्टोफिन और टायरोसिन और फिनाइल एलेनिन पहले से ज़्यादा मात्रा में बनने, बनने लगेगा तो कोई समस्या नहीं होगी, ठीक है। तो आप ध्यान रखिए इस केमिकल से हम लोगों को लड़ना है, और ये केमिकल जो काम जो है वो जिस काम से जो है पौधों को डेथ करता था अपने क्रॉप में, उसी मैकेनिज्म का हम लोगों को अपोजिट करना है। और एंजाइम कौन सा है, ये वाला enol pyruvyl shikimate three phosphate synthesis, E P S P S, ये वाला एंजाइम है। ग्लाइफोसेट और फॉस्फोइनॉल पायरुवेट जो ग्लाइकोलिसिस का अंतिम का एक जो होता है वो बाई प्रोडक्ट है, उसके साथ में इसका जो है वो क्या होता है, कंपटीशन होता है, ठीक। इसी को हम लोगों को रोकना है। इसका एक वेराइटी है राउंड अप रेडी, ठीक, राउंड अप रेडी। अब हर्बिसाइड दो तरीके से काम करते हैं भाई, देखिए हर्बिसाइड दो तरीके से काम कर सकता है। एक तो वो जो सेलेक्टिव हो, यानी जिस पौधे के लिए को मारने के लिए या जिस प्रकार के जो है वो अनवांटेड वीड्स को मारने के लिए उसको बनाया गया है उसी के अगेंस्ट में वो काम करे। जैसे ट्राइफुलरीन, ये केमिकल सिर्फ कुछ सेलेक्टिव जो है वीड्स को ही ख़त्म करेगा। दूसरे होते हैं नॉन सेलेक्टिव, किसी को भी ख़त्म कर दें, जैसे ग्लाइफोसेट, राउंड अप, किसी भी क्रॉप, ठीक है, ये कि <clears throat> ठीक, किसी भी हर्बिसाइड्स को मार देंगे, किसी भी हर्बिसाइड को, ये नहीं देखेंगे कि ये वाला हर्बिसाइड है, ये वाला हर्बिसाइड है, उसको जो है वो नहीं देखेंगे, ठीक है। तो ये हर्बिसाइड दो तरीके के होते हैं, सेलेक्टिव और दूसरा है नॉन सेलेक्टिव। अब सेलेक्टिव के साथ में प्रॉब्लम क्या है, कुछ सेलेक्टिव हर्बिसाइड्स जो है वो बहुत सालों तक रह जाते हैं और हर्बिसाइड जो है वो क्योंकि वहाँ पे रह गए तो वहाँ पे फिर से फसल लेने में हम लोगों को क्या आने लगेगी, दिक्कत आने लगेगी, तो उससे हम लोगों को बचना चाहिए। और समस्या दोनों से भी है। तो यहाँ पे आते हैं एक्चुअल में कि होता क्या है। देखिए शुगर है, शुगर से आप समझते हैं पूरा पूरा साइकिल चलता होगा और पाइरुवेट और वहाँ से सिक्किमेट थ्री फॉस्फेटेज एक चीज़ बनती होगी, और उसके बाद प्लांट में जो है वो एक एंजाइम पाया जाता है जिसको हम लोग बोल रहे थे E P S P S, ठीक। ये दोनों में पाया जाएगा, वीड में भी पाया जाएगा और अपने क्रॉप में भी पाया जाएगा। तो वीड को तो हम चाहते ही हैं कि मर जाए, ये एंजाइम वीड में तो ब्लॉक हो ही जाए हर्बिसाइड से, तो वीड जो है मर जाए। लेकिन हम इसका एक अल्टरनेट चाहते हैं किसमें, अपने क्रॉप में। तो क्रॉप में इसी का एक अल्टरनेटिव एंजाइम हम डाल देते हैं जिसको हम लोग कहते हैं A P S P S, और इसको हम लोग जो है वो मॉडिफाई करके रहते हैं, जो राउंड अप जो एक वेराइटी है मॉन्सेंटो की उसमें है। तो इस वाले की जगह अब A P S P S जो है वो ये वाली साइकिल को आगे बढ़ देता है। तो अब एमिनो एसिड भी बन रहे हैं, प्रोटीन भी बन रहे हैं और प्लांट के जो भी सर्वाइवल और ग्रोथ के लिए चीज़ें हैं वो बन रही है। तो इसको जो ग्लाइफोसेट जो है वो E P S P S को जो है वो इनिबिट कर देता है, वो अब क्रॉप में उसको इनिबिट भी करे तो फ़र्क नहीं पड़ पा रहा है, क्योंकि उसका हमने अल्टरनेट ढूंढ लिया है A P S P S ये वाला एंजाइम जो कि जो है बाकी की सारी चीज़ों को बनवा दे रहा है। तो इस तरीके से ये हर्बिसाइड काम करते हैं। और ये है उसकी round up variety, round up variety बस इसको ध्यान रखें। और ये सोयाबीन में भी काम करता है, ठीक। इसका जो है वो ड्रिफ्ट पॉसिबल है, क्योंकि अगर, लेकिन इसका एक डिसएडवांटेज यही है कि ये ड्रिफ्ट पॉसिबल है कि अगर मान लीजिए इधर के खेतों में तो आपने जो है वो हर्बिसाइड वेराइटी लगाया, लेकिन इधर के खेतों में जो है वो नहीं डला लगाया, तो हो सकता है दूसरे आजू बाजू के खेतों में जो जो वेराइटीज़ हैं उसको जो है बिल्कुल जो है वो बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा दे। क्यों? क्योंकि यहाँ पे नहीं उग पा रहा है तो इधर पे उग पाएगा तो बहुत ज़्यादा मात्रा में उग जाएगा, तो ये जो है प्रॉपरली जो है वो काम नहीं करेगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा कंपटीशन हो गया है, बहुत ज़्यादा, तो ये जो है वो साइज़ जो है छोटी की छोटी रह जाएगी, जबकि जो अपना है वो तो बड़े रह जाएंगे, तो आजू बाजू को खेतों को उससे प्रॉब्लम हो सकती है, ठीक है, ये इसका बहुत बड़ा नुकसान है। तो इसीलिए अब जो है एक और दूसरी चीज़ इस्तेमाल करने लगे हैं हर्बिसाइड के लिए, वो है क्लेबसिएला ओजेनी और इसका जो है वो नाइट्रिलेज एंजाइम, ठीक है। ये एक्चुअल में क्या करता है, इनहिबिशन ऑफ फोटो, ये वाला एक अपना हो गया क्या चीज़, फोटो ब्रोमोक्सिनिल। ये क्या, ये वाले अगर आप हर्बिसाइड को डालेंगे तो फोटोसिंथेसिस की क्रिया को इनहिबिट कर देता है। अब क्योंकि फोटोसिंथेसिस की इनहिबिट की क्रिया को इनहिबिट कर रहा है तो दोनों में करेगा, हर्बिसाइड में भी और क्रॉप में। लेकिन अगर मान लो कि अपना जो क्रॉप है उसमें हम लोगों ने नाइट्रिलीज डाला है तो ये क्योंकि इसको जो है वो मॉडिफाई कर देता है इसमें ब्रो, ब्रो, ब्रोमीन जोड़ के, तो इसलिए उस वाले अपने क्रॉप में जो है वो फोटोसिंथेसिस का इनहिबिशन नहीं हो पाता, और क्योंकि फोटोसिंथेसिस का इनहिबिशन नहीं हो पाता तो इसलिए जो है वो हर्बिसाइड के लिए क्या हो गया एक तरीके से रेसिस्टेंट। और यहाँ पे आप देख सकते हैं जिसमें नाइट्रिलेज है वो वाले पौधे, ये वाले पौधे जो है तो नाइट्रिलेज वाले बहुत अच्छे से ग्रो कर रहे हैं, जिसमें नाइट्रिलाइज हम लोगों ने नहीं डाला वो जो है तो प्रॉपरली ग्रो नहीं किया। क्यों? क्योंकि इसका जो है फोटोसिंथेसिस जो है वो फोटोसिंथेसिस क्या हो गया, पूरा पूरा इनहिबिट हो गया या जो है वो डिग्रेड कर गया है, तो इसलिए यहाँ पे प्रॉपरली जो है वो ग्रो नहीं कर पा रहा है। ठीक है, तो इस वाले लेक्चर में अभी मैं इतना ही, और इसके अगले लेक्चर में फिर दूसरी प्लांट वेराइटीज़ पढ़ेंगे। तो आप लोगों ने सीखा कि क्यों ज़रूरी है, जीएम और ट्रांसजेनिक का डिफरेंस क्या है, और इंसेक्ट रेसिस्टेंट कैसे बनता है, हर्बिसाइड रेसिस्टेंट क्या है। आपको सबसे काम की चीज़ है कि हर्बिसाइड रेसिस्टेंट में हर्बिसाइड एक तरीके का केमिकल है जिसको हम लोगों ने डाला हुआ है प्लांट के अंदर, और उसके लिए रेसिस्टेंट बनाना है, ना कि वीड के लिए रेसिस्टेंट। वीड रेसिस्टेंट वेराइटीज़ अलग होती हैं। ठीक है, अगले लेक्चर में इसके कुछ और टाइप्स देखेंगे कि प्लांट को और, और किस किस चीज़ के लिए जो है ट्रांसजेनिक बनाया जाता है। Thank you. कुछ क्वेश्चन हो तो आप क्वेरी में पूछ सकते हैं यूट्यूब लिंक में जाके। Thank you.